इश्यालाह ताला मेरा वादा है आप से ही के मैं जो बना रही हूं ड्रिंग की आपको बहुत बैनिफिट देगी जो बना मैं जो खूंग पिए तरह रहा है वह जो रहा है जाते जाते और तो की तरह बाते करने में शूफ हो गया है आप लोगों के साथ एक ऐसी ड्रिंक शेर करने जारी हूँ जो के वाइटनिंग ड्रीक है और एंटी आक्सिडिंट है उसमे बहुत सारे पैरिफिट्स है आपके लिए बहुत अच्छी होगी आप अभी से स्टार्ट करेंगे तो रमजान में आप चमा चम आपको स्किन बिले कि तो ड्रिंक की बहुत जबरस्त है और बहुत टेस्टी है चले में क्यों ड्रिंग बनाते हैं चैनल को सबसाइब करें लाइक करें कमेंड करें अंचे में लिंक्स आइए जिससे आपका रंग चिटा हो जाएगा स्किन पे गलो आएगी यह मिंट मिंट लीव्स यह ज्यादा हैं मैं थोड़े से कम डालूंगी मैंने इसलिए तोड़ लिया थे ज्यादा कि अगर इसमें से को खराब ही है तो मैं निकाल लूँगी यह जी सौफ जो हम यूज करते हैं चपाने के लिए जिनों गैस हो यंदी है यह जी लैमन यह लाइचीज है चोटी लाइचीज और यह जी वन लॉंग ठीक है अब यह हम बनाने लगे हैं और आपके साथ कश्यर करते हैं यह स्किन अमारी अंदर से हमारा ब्लाड भी सर्कुलेट अच्छा होगा जिससे हमारी स्किन ग्लो करेगी और अंदर से हमारे जो गंदे मादे हैं वो भी यह सब्सक्राइब स्क्राइब कर देगी और चुछा लिए है अब उसे भी कोई भी यूज़ कर सकते हैं इसमें हमने ए गलास ग्लास दो ग्लास हमने लेने एक्षूल में और इस लग को पका पका के इसमें हम ने एक कप के विताबिक हमने इसको लेना है यह डो ग्लास अब हमने इसमें यह चीज़े ड़नी है यह जी लीव्स मिंट लीव्स इतने बहुत हैं ठीक है अब मैं इसको थोड़ा से वाश कर लेती हूँ वाश करके निकल जाए अभी इसमें डाल दें हमने ओके दूस्री चीज हमने इसमें डाली है सॉफ सॉफ यह स्किन को साफ करती है सॉफ अंदर से आपके जो कैमिकल्स हैं जो बॉड़ी में होते हैं वो इसको साफ करेगी आँच इसकी हम खलकी कर देंगे क्योंकि खलकी आँच पे इसको हमने पकाना है यह जी हमने लाइची लेनी है तकरीब बन यह चार इसके बीच निकाल लेने ठीक है यह चार वान टू थ्री छिलके समें डाले इस इसमें यह long add one only इसकी जो होती है ना बहुत गरम होता है इसलिए हमने इसको एक ही नारकिये हमारी body में ये जो मते होते हैं हमारी body के अंदर यह उसको गरन करके नहीं कि जो चीजें हमे चाहीं हऊंच वो गंकर करके पर इंकिक्स की उपर glow लाएगा वो वो उसको खतम बीड एंटी ऑप्सिजन केमिकल्स भी हमारे बॉड़ी में होते हैं यह हमने बाद में इसको एड़ करना है जब यह रेडी हो जाएगा ठीक है इसको डाल देते हैं अब इसको पकने के लिए हम छोड़ देते हैं इसको डाम नहीं है क्योंकि जाहरे इसकी जो स्टीम होगी उसी से य का प्रह जाता है थोड़ी सी बात कर लेते हैं मेरी तबियत आज काफी सैड रही क्योंकि मेरी कल फुपो की जो के बहुत ज्यादा लविंग थी मेरे साथ उनका बहुत प्यार था अचानक उनकी डेथ हो गई माशालला उनको रमजान का फ्राइडे मिला है बहुत तकलिफ में थी और बहुत ज्यादा परेशानिये देखी उन्होंने तो मैं इन्शालला उन पर बात जरूर करूंगी मेरी बहुत अच्छी पुपो थी लोग कहते हैं फुपी है ऐसी होती है वैसी होती है मेरी फुपो होड़ा सा और पकाएंगे तो यह पठाप बन जाएगा ठीकर जबरदस से जाइका है किस्मेल मॉबल्स है इसका जो कि इसका जो बेनिफिट है वह आपको इन्शालला ताला जल्दी नज़र आएगा एक महीने के अंदर अंदर ही इसका आपको बेनिफिट आपकी स्किन पर आपकी बॉड़ी में जो भी एंटी ऑक्सिडंट है और जो मेलनन आपकी बॉड़ी जो बनाती है जो स्किन पर जाती है जो स्किन को रोकती है कि स्किन पर टाइनिंग होती है जो स्किन पर तकरीबन ब्लेमिश होते हैं अनिवन स्किन टॉन है फ्रेकल्स है सन बन है यह इस यह ड्रिंक के साथ वो तक्रीबन वैनिश हो जाएगी इनिश्यालाह ताला मेरा वादा है आप से के मैं जो बना रही हूं ड्रिंक की आपको बहुत बैनिफिट देगी हम स्टेन कर लेते हैं ठीक है स्टेन कप में ग्लास में जो भी आप जिसमें भी करना चाहें तो कि एक ऐसा इसका कलर हो जाएगा जैसे कावा का अब इसको फंड़ा होने के लिए रख देना इसको फंड़ा पीना है और उसके बाद हमने इसमें लेमन स्कुई करना हैं इसके दो से त्रीं ड्रॉप सम्लेमन स्कुईज करेंगे अभी नहीं करेंगे थंडा करेंगे क्योंकि कि बुकुत ज्यादाव झा तो अबी से मिक्स कर देंगे पिर ना हमने करना है ठीक भू झालए नो में पीने सब्न्टेरील मेरे नियुक्त 950 ples्सकू कर देंगे और हम चमर यह नेवर हैं Especially इसको हम करेंगे आप लोग इसमें हनी एड़ कर सकते हैं तो यह आजकल रमजान है रमजान की वज़ा से हैसले नहीं ली जारी है कि आप सारी से पहले इसको लेंगे तो जाहिर है इसके अफेक्ट से आप इसको अफ्तारी के बाद ले अफ्तारी के बाद आप इसको तकरीब बन इसको पी सकते हैं आप क्या चेड़ा गलो कर जाएगा और खूंड बे साफ हो जाएगा और आपके स्किन में जो आपकी बॉड़ी में मैलनन है वह इंक्रीज होंगे और स्किन पे गलो आएगा चले पीते हैं यह जो ड्रिंक मैंने अभी बनाई है ना इतनी के मैजिकल है मैं यू यूज करत है और सबसे पहले आपने जब यह ड्रिंक यूज करनी है ना तो आपने इसकी प्रॉपटीज का ख्याल रखना है कि आपने कैस कितनी उसमें चीजें डाली है इसको अगर आपको इसका जाएका अच्छा नहीं लग रहा तो आपने इसमें थोड़ा सा हनी एड कर लेना है ज आपका फेस पैक बंजे उससे भी आपकी स्किन बहुत ग्लो करेंगी है तो इसलिए के नमजान के बाद स्किन बहुत डल हो जाती है क्योंकि आईली चीज़ें और यह चीज़ें खाखा के ना हम लोग ने अपनी स्किन का बड़ा गरक कर लेना होता है पिंपल्स आजाते है और दिल भी साफ होगी और चेरा भी साफ हो जाएगा मैंदा भी साफ हो जाएगा बोट ही मजे तर टेस्ट है इस को बहुत अच्छ़ लगेगा और आपको मजभी आएगा इसको पीक और साब कि आपकी प्रोपर्टीज भी इंक्रीज होंगी, आपकी स्किन लाइवल भी अच्छा होगा, स्किन टॉन भी अच्छी होगी, पिमिनेशन जाएगी, संटैन, और अनिवन जो स्किन जिनकी है वो भी फ्रेश होगी, और ओईली चीजों से थोड़ा सा परहेज कर ले, आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छी है, तो जी, कैसा लगा, आज का विलोग आपको, उमीदें आपको अच्छा लगा होगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा, और चैनल को सब्सक्राइब, लाइक खरें, कमेंट करें, नेक्स विलोग मुला का दोगी सिया, आपकी स्क्राइब